Our next doubt is related to number system questions. और यहाँ पर हमारे पास दो क्वेश्चंस दिए गए हैं। फर्स्ट में हमें SQUARE फाइंड करना है और दूसरे क्वेश्चन में हमें असेंडिंग ऑर्डर में इसको लगाना है। तो हम देखते हैं कि किस तरह से ये क्वेश्चन सॉल्व होंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन है how to find the square of 1111। हमें किसका SQUARE फाइंड करना है? 1111 का 1 का हमें क्या फाइंड करना है? SQUARE फाइंड करना है। और दूसरे क्वेश्चन में हमें असेंडिंग ऑर्डर में इस नंबर को लगाना है। तो सबसे पहली बात मैंने आपको बताया हुआ है कि अगर 1111 का इस तरह से कोई भी SQUARE आ जाए ए 1 की फॉर्म में, अगर 1 की फॉर्म में किसी का भी SQUARE आ जाए, चाहे यहाँ पर 5 टाइम्स 1 दे रखा हो या 6 टाइम 1 दे रखा हो, एनी टाइम्स, ठीक है ना। तो हमें क्या करना होता है, हमें पहले 1 गिनने होते हैं कि 1 कितने टाइम्स हमें दे रखा है। तो हम गिनेंगे पहले कितने टाइम्स बार हमें 1 दे रखा है। 1 2 3 4, 4 टाइम्स बार हमें क्या दे रखा है? 1 दे रखा है। तो इसका मतलब ये है, अगर SQUARE की बात करूँ तो इसका मतलब ये है, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ 1111 मल्टीप्लाई बाय 1111, क्योंकि SQUARE फाइंड करना है मतलब इस नंबर को दो बार मल्टीप्लाई किया गया होगा। अब हमें क्या गिनना है, कितने टाइम्स बार हमें 1 दे रखा है, तो 1 2 3 4, 4 टाइम्स बार हमें 1 दे रखा है। तो मैंने आपको बताया है कि जब इस तरह से आपको 1 के फॉर्म में कोई SQUARE निकालना आ जाए तो आपको क्या करना है, काउंटिंग गिननी है। तो यहाँ पर 4 टाइम्स 1 दे रखा है तो आप क्या करोगे, 4 टाइम्स तक क्या करोगे, काउंटिंग गिनोगे, 1 2 3 4। तो 4 टाइम्स 1 है तो हमने 4 तक काउंटिंग गिन ली। 4 के बाद आप क्या करोगे, दोबारा से रिवर्स काउंटिंग शुरू कर दोगे, तो 1 2 3 4 3 2 1, ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, कैसे करना है दोबारा से सुन लो। आपको क्या करना है, जितने भी हमें 1 दे रखे हैं उतने टाइम्स हमें काउंटिंग करने की कितने 1 हमें दे रखे हैं। तो 4 टाइम्स हमें 1 दे रखे हैं तो हमें 4 तक काउंटिंग करनी है, then reverse हमें काउंटिंग कर देनी है। उसके बाद अगर 5 1 होते तो हम 5 तक काउंटिंग करते और 5 के बाद रिवर्स काउंटिंग करना शुरू कर देते। ठीक है, तो इस तरह से हम इसका 1 11 11 का SQUARE फाइंड कर सकते हैं। दूसरा है हमें असेंडिंग ऑर्डर में नंबर लगाना है, तो मैं यहाँ पर पहले नंबर लिख लेता हूँ। 49.9 है, then हमारे पास 59.9, then हमारे पास 69.9, then है 69.8, then है हमारे पास 69 एंड है 88। हमें इसे असेंडिंग ऑर्डर में लगाना है। असेंडिंग ऑर्डर का मतलब हमें छोटे नंबर से शुरू करना है और बड़े नंबर तक जाना है। तो छोटा नंबर हम इस सब नंबर में छोटा नंबर कौन सा देखेंगे, कौन सा हमारे पास छोटा नंबर, तो छोटा नंबर हमारे पास 49.9। छोटे नंबर से बड़ा नंबर कौन सा है, 59.9। इसके बाद जो बड़ा नंबर है वो कौन सा है, 69। इसके बाद जो बड़ा नंबर है वो कौन सा है, 69.8। Then इसके बाद जो बड़ा नंबर है वो कौन सा है, 69.9। Then सबसे बड़ा नंबर कौन सा आ जाएगा, 88 आ जाएगा। ये हमारा क्या हो गया, असेंडिंग ऑर्डर होगा, यानी कि बढ़ते क्रम में जिसे हम लगाते हैं, छोटे नंबर से शुरू करा और बड़े नंबर तक हम चले गए। ठीक है, तो ये SQUARE भी आप फाइंड कर सकते हो। ठीक है ना, आपको क्या करना है, SQUARE में नंबर ऑफ वंस काउंट करने हैं। तो 1 नंबर ऑफ वंस काउंट कितने हैं, 4 काउंट है, 4 है तो आपको 4 तक काउंटिंग करनी है, then reverse counting करनी है।
ठीक है। अगर आप 5 1 दिए होते तो हम 5 तक काउंटिंग करते, then reverse counting करते 5 4 3 2 1। इसी तरीके से हमने ये असेंडिंग ऑर्डर में ला दिया, यानी पहले सबसे छोटा नंबर, then उससे बड़ा, then उससे बड़ा नंबर। तो होप आपको ये डाउट क्लियर हो गया होगा। अगर आपको ये डाउट क्लियर हो गया, वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। Thank you very much.